नमस्कार दोस्तों, राजनीति के किस्सों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त Dharmender Kanwari। दोस्तों, हमारे एक दर्शक हैं डॉक्टर ओम प्रकाश धनखड़ और वो नियमित रूप से ये वीडियोस देखते रहते हैं। master hukum singh फोगाट के जो वीडियो थे, चार वीडियो, उनको देखकर डॉक्टर ओम प्रकाश धनखड़ जी ने एक संस्मरण लिखकर भेजा है जो बहुत रुचिकर है और आपको भी बहुत पसंद आएगा। ये master hukum singh फोगाट के संदर्भ में ही है और जब वो हरियाणा प्रदेश के मुख्यमंत्री थे तो उनके पास एक शिकायत आई और वो शिकायत कहीं और से नहीं, उनकी ससुराल ढाकला से आई थी। गांव के लोगों ने मुख्यमंत्री को शिकायत दी कि ढाकला में दुसाना जोड़ पर निर्माण कार्य चल रहा है और गांव का जो सरपंच है उसमें घटिया निर्माण सामग्री लगा रहा है। अब शिकायत ससुराल से आई, मुख्यमंत्री हरियाणा के हुकम सिंह जी, क्या किया जाए? मुख्यमंत्री हुकम सिंह जी उसी समय ढाकला में पहुंचे और सीधा जोड़ पर गए। जोड़ पर जाकर पहले ईंटें देखी, उनको चार ईंटों को अपनी गाड़ी में रखा, फिर मसाला देखा, उसको गाड़ी में रखा। गांव वालों की दोनों बातें बिल्कुल सही थी। ईंट थी वो घटिया क्वालिटी की थी और जो मसाला था वो एक ग्यारह का वहाँ पर लगाया जा रहा था। इसके बाद हुकम सिंह जी गांव की चौपाल में चले गए और वहीं पे सारे गांव वालों को बुला लिया और सरपंच साहब को भी बुला लिया। इस पर हुकम सिंह जी ने कहा कि देखो, मैं इस गांव का बटे हूँ और इस गांव ने ये शिकायत दी है और इस जो शिकायत है इस पर मैं एक मुख्यमंत्री की हैसियत से अब सुनवाई कर रहा हूँ। ये ईंट मैं वहाँ से उठा कर लाया हूँ और ये मसाला लेकर आया हूँ। ये दोनों ही किसी भी तरीके से सही नहीं है और अगर इनकी जांच करवाई जाए तो निश्चित तौर पर सरपंच साहब आप जेल में होंगे। भ्रष्टाचार ने हमारे देश का बहुत नुकसान किया है और भविष्य में कितना करेगा इसका कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। आटे में नमक तो सुना है कि आटे में नमक लोग खाते हैं, लेकिन नमक में आटा मिलाकर कोई नहीं खाता। और ये जो निर्माण कार्य आप कर रहे हैं ये नमक में आटा मिलाकर खाने वाली बात है और ऐसा करके आप पाप के भागीदार बन रहे हो और ऐसा करके आप अपनी पीढ़ियों का सर्वनाश करोगे अगर इस तरह का निर्माण कार्य लगाओगे। खैर, पंचायत में ये फैसला हुआ कि निर्माण कार्य अच्छा होगा और सरपंच साहब ऐसा नहीं करेंगे। उसके बाद वो निर्माण कार्य हुआ, उसमें बहुत अच्छी क्वालिटी की चीज़ें लगी और वर्षों तक वो निर्माण कार्य जोड़ पर ज्यों का त्यों बना रहा और आज भी उस निर्माण कार्य की निशानियां वहां पर हैं। तो जब ससुराल से शिकायत आती है तो एक मुख्यमंत्री के सामने किस तरह की परिस्थितियां बनती हैं, ये डॉक्टर ओम प्रकाश धनखड़ जी ने इसका उदाहरण लिखकर मुझे कमेंट में भेजा है। दोस्तों, उनका हम धन्यवाद करते हैं। अगर आपको भी कोई ऐसी बात, ऐसा संस्मरण या ऐसा कोई किस्सा कहानी या फिर कोई अखबार की पुरानी करतन या किताब या आपके आस पड़ोस में कोई पूर्व विधायक इस तरह का या राजनीतिक व्यक्ति ऐसा रहता हो जिसको हरियाणा की political history या पॉलिटिकल लोगों से जिनका जुड़ाव रहा हो, तो मेरे जो स्क्रीन पर आपको नंबर दिखाई दे रहे हैं, इन पे आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, किसी वीडियो के नीचे कमेंट कर आप खुद भी वीडियो सीरीज़ का हिस्सा बन सकते हैं। मुझे बहुत खुशी होगी आपकी जानकारी को बाकी लोगों तक शेयर करने में। और ये जो वीडियो की श्रृंखला है दोस्तों, ये पॉलिटिकल होते हुए भी नॉन पॉलिटिकल इसलिए है क्योंकि हमारी किसी से दोस्ती नहीं है, हमारी किसी से बैर भी नहीं है। हरियाणा में जो घटा है उसको हम आने वाली पीढ़ी तक लाने की कोशिश कर रहे हैं और उसमें हम सबका प्रयास रंग लाएगा और हम सब की कोशिशें उसमें शामिल रहेंगी तो अच्छा होगा। राजनीतिक वीडियो के लिए देखते रहिए दोस्तों haribhoomi TV। नमस्कार।